मेरे सबी किसान भाईयों को नमस्कार मेरा नाम है नितेज जैन और आप सब का स्वागत करता हूँ मैं आज की इस ओफिशल यूट्यूब चैनल पे दोस्तों आज के इस वीडियो में हम आपको जानकारी देंगे प्रभात फर्टिलाइजर के प्रभा पोटाश के बारे में यहां दोस्तों, इस वीडियो के माध्यम से आपको दोनों ही तरह के potash, जो की liquid form में भी है, granular form में भी है, powder form में भी है, उसकी उपियोगिता बताएंगे कि कौन-कौन सी फसल में आप इस bio fertilizer का उपियोग ले सकते हैं, इसकी technical नाम के बारे में भी जानकारी देंगे, और साथ ही साथ में दोस्तों इसकी dose के बारे में भी बताएंगे, कि कितनी मात्रा में आपको प्रभा-पोटाश लेना है, कौन-कौन सी फसल में आपको इसको उपियोग करना है, कितने लिटर पानी में इसका घोल करना है, कौन से मौसम में करना है, कौन सी फसल में करना है, अन्य कोई दवाई मिलानी है या नहीं मिलानी है, ये भी आपको जानकारी देंगे इस वीडियो के माध्यम से महत्वपून बातों के हिस्से में, और वीडियो के अंत में प्रभापोटाश करते समय आपको क्या-क्या सावधानिया रखनी चाहिए उन सब के वारे में भी जानकारी देंगे तो दोस्तों बने रही है हमारे साथ में अभी तक भी वीडियो को like नहीं कर आओ तो please वीडियो को like कर लीजे वीडियो पूरा देखने के बाद में अगर वीडियो से value मिलती हो जानकारी पसंद आई हो तो please इसको अपने दूसरे किसान भाईयों के साथ में जरूर शेर करिए आईए दोस्तों आपका ज्यादा समय ना लेते हुए वीडियो की शुरुआत करते हैं कि जो प्रभा पोटाश है इसका उपयोग आप तमाम तरह की डालों की फसल जैसे की बीन, स्मूंग, डाल, चना, डाल, आदी में उपयोग कर सकते हैं अनाज, तमाम तरह की अनाज जैसे की गेहू, धान, मक्का, जो, जई, जवार, आदी में उपयोग कर सकते हैं फल के पौदे जैसे की सेब, अंगूर, केला, अनार, पपीता, अमरूत, स्ट्रॉबरी, स्ट्राइकेट, आदी साइट्रिक मतलब दोस्तों, जितने भी तरह के खटे फल होते हैं, उनमें आप उपयोग कर सकते हैं सबजियां, आलू, बैंगन, टमाटर, फूल, गोबी, ओकरा, शिमला, मिर्च, प्याज, गोबी, अदरक, मतर, आदी और अन्ये फसल जैसे कॉफी, चाय, गन्ना, चकुंदर, कपास, फूल, तेल, बीज और औश्दिये पौदे आदी फसलों में किया जा सकता है वैसे मैं आपको एक बात बता दू, मोटा मोटा क्योंकि यह बायो फटिलाइजर है और पोटाश है, किसी भी फसल में आप डालेंगे, चाय गलती से ही डाल दें, कोई नुकसान नहीं करेगा पोटाश कभी भी किसी फसल में नुकसान नहीं करता है, और हमारी जमीन में पोटाश की बहुत ज़्यादा कमी भी है, ऐसा सरकार भी कहती है, और किसान भी महसूस करता है, इसलिए पैदावार घटी है, तो इसका कोई नुकसान नहीं होगा, अगर आपने, हमने जो बताई ये फसल, इसके अलावा भी किसी फसल में डाल दिया तो, तो आप बेनिशिंद होके, ये दवाई, ये बायो फर्टिलाइजर डाल सकते हैं, अब दोस्तों, आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं इसके टेक्निकल नाम की, जी हाँ दोस्तों, आप नाम से ही समझ गया हूंग और पचास किलो के कट्टे में आता है, ये एक मॉबिलाईजिंग फर्म में पोटाश है, जो की ज़़ादा फायदा और ज़़ादा जल्दी तरीके से फायदा पहुचाता है, फसल में। आई दोस्तों, इसकी डोज जान लेते हैं, जिया दोस्तों, इसकी दानेदार अगर पोटाश है वो पीले रंकी थेली अगर है तो 4 किलो प्रती एक एकर लेना है और अगर लिक्विड फर्म में पोटाश है तो 500 ml मतलब आधा लीटर एक एकर में इस्तमाल लेना है और एक एकर में दोस्तों 10 इस्प्रे टैंक लगाने रहते हैं आपको चाहे आप कोई सी भी दवाई करें खुराग फसल के चर्णों पर निर्वर करती है जैसे की आप इसको नर्सरी में भी आवेदन कर सकते हैं बीजुक्चार में भी आवेदन कर सकते हैं और ये ही वो जानकारी है जिसको समझने आपको बहुत ज़्यादा जरूरी है. ये potassium mobilizing bacteria, futreya, outeria का प्रयावरण के अनुकूल सुत्रिकरण है. ये scientific language है, आगे मैं आपको आसान शब्दों में बताता हूँ, जो rhizophere में बस जाता है और फसलों को तेजगती से बढ़ने के लिए potassium के अगुलनशील रूप को जुटाने में मदद करता है. जो potassium का अगुलनशील पदार्त मौजूद रहता है हमारी मिट्टी में, उसको ये active करता है अपनी ताकत से और वो आपके पौधे की जड़ों तक पौधे तक पहुचाता है. और इसी वज़े से जब पैदा, मतलब जब आपकी फसल में ग्रोथ रुकी हुई होती है, उस समय काम करता है और फसल बहुत अच्छे ढंग से ग्रोथ करने लग जाती है, बहुत अच्छे ढंग से बढ़ने लग जाती है, पौधे की रोग प्रतिरोधक शक्ती बढ़ जा की पौधों की शम्ता को बढ़ाता है सर्दी के समय ज्यादा मावट के समय ज्यादा जो तापमान कम पड़ता है दिसंबर जन्वरी में जब सर्दियां पड़ती है गेहुँ आदी में उस टाइम आप पोटाश डालते हैं तो पोधे को वो गर्मी प्रदान करता है इसलिए पोधा निस्वार्थ भाव से पोधा मतलब ग्रोध करने की कोशिश करता है पोधा फुटान करने की कोशिश करता है कितनी भी विपरीत परिस्तितियां आ जाए कितना भी विपरीत मौसम हो जाए लेकिन पोटाश अगर आप डालते हैं तो पौधा कहीं से भी संकट में नहीं आता है उसकी रोग प्रतिरोदक शक्ती अच्छी होती है और पौधा बहुत जादा हरा भरा रहता है पौधे में किसी भी तरह का रोग नहीं आता है पौधा निरोगी रहता है और दोस्तों ये मिट्टी के pH और तापमान की एक विस्तरिश शंकला को सहन करता है मतलब जादा कम तापमान भी हो जाता है तो भी सहन करता है जादा गर्मी पड़ती है तो भी ये पौदे को थंड़क बनाए रखता है इसके आवेदन से फसल की व्रद्धी और उपज में काफी सुधार होता है और पोटाश आवेदन की लागत से 50-60% तक कम हो जाती है आपकी लागत अगर आप पोटाश डालते हैं लिए उप्युक्त है दूसरी दवाईयों के साथ में भी आप इसका गोल बना सकते हैं और दोस्तों बात करें तो ये महत्वपुन जानकारियों के बाद में सावधानी रखना बहुत जरूरी है बच्चों को दवाईयों से दूर रखना है लिक्विड अगर दवाई है तो बॉटल को अच्छे डंग से हिलाने के बाद में ही उसका गोल बनाना है granular अगर दवाई एर उसका अगर घोल बनाना है दानेदार अगर दवाई एर घोल बनाना है तो साफ बरतन में साफ पानी लेके डंडी से अच्छे डंग से उसको हिला लेना है तब तक हिलाना है दोस्तों जब तक वो पानी के समान वो दवाई नहीं हो जाती है उसमें एक भी जो दानेदार पदारते वो नहीं रहना चाहिए और साफ पानी में ही दवाई का स्प्रे करना है, सुभे के समय और शाम के समय ही दवाई का स्प्रे करना है, दिन में ज़्यादा गर्मी में तापमान में स्प्रे करने से बचना है, हलकी नमी में करेंगे तो और ज़्यादा अ हवा से विपरीद दिशा में कभी भी नहीं स्प्रे करना है मतलब जिस दिशा में हवा बह रही है उसी दिशा में आपको स्प्रे करना है ताकि दवाई की एकमात भून भी इधर उधर के खेतों में नहीं जाए आप जहां स्प्रे करना चाहते हैं पर यह दवाई का स्प्रे हो और आपके मानव शरीर पर भी वापस आकर नहीं लगे और दोस्तों जो बॉटल है इसको पूरा इस्तमाल करने के बाद में जब खाली हो जाती है कटा खाली हो जाता है तो इसको क्रश करके तोड़ मोड़के आबादी से दूर जमीन में गाड़ जब भी आप दवाई का करें और जब आप फसल की कटाई करें उन दोनों के बीच में 15 से 20 दिन का गैब जरूर होना चाहिए ये आपको तमाम सावधानिया अपनानी है जब भी आप प्रभा के पोटाश का इस्तमाल कर रहे हैं तब अक्षरश है अपनानी है दोस्तों और जानकारी देंगे दोस्तों प्रभा के ही दर्मा बायो फटिलाइजर के बारे में जिया दोस्तों ये क्या काम करता है कैसे काम करता है और इसमें क्या टेक्निकल है ये सारी जानकारियां देंगे आपको विस्तार से और व्यापक रूप से आगे आने वाले वीडियो में तो प्लीज हमारे वीडियो को लाइक करिए हमारे चैनल को सबस्क्राइब करिए और नोटिफिकेशन का बेल आइकन जरूर दबा लीजिए दोस्तों ताकि आने वाले वीडियोज की जानकारी आपको नोटिफिकेशन के माध्यम से मिलती रहे और आपका और हमारा साथ ऐसे ही बना रहे दोस्तों नमस्कार